अब आते हैं इस सवाल पर कि भारत और इंडिया में से क्या सही है सम्विधान सभा में इस पर खूब दहस हुई थी यह हमारे सम्विधान का अनुच्छत एक है और उसमें लिखा हुए इंडिया डेट इस भारत शेल बी ए यूनियन अफ स्टेट्स बड़ी इंट्रेस्टिंग बात है कि उससे में डेट थी कि भारत का नाम भारत रखें या इंडिया रखें कुछ लोग ने आर्यावरत भी कहा आर्यावरत कहा कुछ ने हिंदुस्तान कहा सब नाम चले अंत में सहमती बने कि नहीं भारत और इंडिया ही ठीक है नेहरू जी ने खुल के तो नहीं पर नेहरू जी के परस्पेक्टिव से जो बात वहाँ पर ज्यादा आई वो यह थी कि हमारे सम्विधान के बनने की प्रक्रिया में जो बहुत सारे एक्ट थे जो अंग्रेजों ने बनाये थे जैसे इंडिया इंडिपेंडेंस एक्ट उन्निस सो से इन्टालिस का है उन्निस सो पैंटिस का एक्ट था उन सब में इंडिया का इससे माल था उस समय के भारत की तरफ से जो समझोते अंतराश्टी थे उन सब में इंडिया नाम था पश्चिम की दुनिया हमें इंडिया के नाम से जानते थी अमेरिका हो फ्रांस हो कोई भी हो सब इंडिया जानते थे नहरुजी का मिजाद जो था वो ये भी था कि हमें ग्लोबल परस्पेक्टिवी चीज़ों को देखना है पुरे दुनिया से समबात करना है क्योंकि उनकी रुची इंतराश्टी मुद्दों में ज्यादा थी बहुत ज्यादा थी मेरे ख्याल से इन सब वज़ों से तय हुआ कि हम अपना नाम इंडिया रखेंगे पर इंडिया के बराबर महत्तु भारत का भी रहेगा तो लिखा गया इंडिया डेटिस भारत इंडिया जो की भारत है राज्यों का एक संग होगा चार दिन पहले की बात है मैं हॉलेंड में एक टेक्सी में बैठा हुआ था इंट्रेस्टिंग मत सोच के देखिए टेक्सी का ड्राइवर मुरक्को का रहने वाला था उसको जैसी पतालगा मैं भारत से हूँ उसने मुझसे यही सवाल पूछा मैं बड़ा चक्रित की यह मुरक्को का आदमी हॉलेंड में रहता है इसके मन में यह सवाल आ रहा है तो मैंने कहा कि यह तो राज़्यतिक कारणों से हुआ है लेकिन बात अपने आप में सही है मैंने कहा जैसे बॉम्बे मुंबई हुआ मुझे खुशी हुई क्योंकि मुंबई की आबादी के लिए मुंबई में जो मज़ा है बॉम्बे में नहीं है बॉम्बे तो अंग्रेजों नाम दिया था कोलकाता को केलकटा अंग्रेजों ने किया तो बंगाल के लोगों ने कोलकाता कर दिया उसको डिल्ली को दिल्ली के लोगों ने दिल्ली कर दिया दिल्ली बना के रखा हुआ है डि आई डबल लाई यह होना सही है कहे के डिल्ली भाई हम क्यों डिल्ली बोलेंगे डिल्ली को यह सारे तर्क अगर सही है अगर बर्मा का नाम म्यामार होना सही है क्योंकि उनकी जंता की आव तो मेरे मन में सवाल बड़ा साफ आता है कि भारत इंडिया क्यों होना चाहिए मैं फिर सबस्ट कर दूं मैं सरकार के पक्ष में नहीं बोल रहा हूं मुझे उनसे रत्ती भर मतलब नहीं है मैं विचार की बात कर रहा हूं और मैं जब संविचार्ण पढ़ाय करता था अनुच्छे देख पढ़ाते हूं मैं हमेशा बोलता था कि मुझे चुबन होती है यह पढ़ते हुए कि इंडिया देट इस भारत दोनों लिक्षने थे तो भारत देट इंडिया कर देते अगर दोनों लिक्षने थे ठीक है दोन इंट्रेस्टिंग बात है, हमारा नाम मौरक्को पढ़ गया, फ्रेंच लोगों की वज़े से, मौरक्को के लोग, मौरक्को को मगरिब बोलते हैं, और जब मैं सौधिय अरभी आ गया, सौधिय अरभ के लोगों ने मुझसे कुछा कहां से आए हो, मैंने का मौरक्को, उन्हो फ्रेंच लोगों की वज़े से मौरक्को क्यों कहा जाए, इंडिया शब्द वेस्ट ने दिया, और बुरे भाव से दिया, उनकी नजर में इंडियन होने का मतलब है, बहुत पिशड़ा हुआ होना, रेड इंडियन्स, वेस्ट इंडियन्स, तो आज ये क्यों हुआ, मैं स होना चाहिए, और देशी भाशा भारत के पक्ष में है, आप इंडिया भी रख लीजिए, इंडिया देट इस भारत के बदले, भारत देटंज इंडिया मेरी पहली पसंद होगी, मुझे इंडिया से दिक्कत नहीं है, पर भारत मेरी महभत है.